कक्षा चौथी, विषय हिंदी, पार्ट दो। भाग दो आज हम सीखने वाले हैं लेसन नंबर सिक्स, छः, तैराकी एक व्यायाम। भाग एक हमने देखा था, अभी हम भाग दो सीखने वाले हैं। सबसे पहले हम एक बार पाठ फिर से पढ़ लेते हैं। कैलाश तैरना नहीं जानता था। उसके गुरुजी ने उसे तैरने के फायदे बताए। तैरना एक अच्छा व्यायाम है। तैरने से मनुष्य तंदुरुस्त रहता है। उसे अच्छी भूख लगती है। खाना हजम होता है। आजकल लोग पैसा खर्च करके तैरना सीखते हैं। कैलाश ने बैसाख में तैरना सीखना शुरू किया। वह रोज थैले में कपड़े रखकर ले जाता था। घर आकर गीले कपड़े धूप में फैलाकर सुखाता था। फिर चैन से बैठकर किताब पढ़ता था। कैलाश ने गाँव में रहने वाले अपने मौसेरे भाई शैलेश को भी तैरना सीखने के लिए अपने पास छुट्टियों में आने को कहा। तैरने के समान सैर करना भी स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। सुबह सुबह सैर करने से शुद्ध हवा मिलती है। तो अभी हमने पाठ पढ़ लिया। विस्तार में अभी उर्वरित पाठ हम देख लेते हैं। पाठ छ, तैराकी एक व्यायाम। कैलाश ने गाँव में रहने वाले अपने मौसेरे भाई शैलेश को भी तैरना सीखने के लिए अपने पास छुट्टियों में आने को कहा। अब यहाँ पे कैलाश ने अपने मौसेरे भाई को भी तैरने के लिए अपने पास छुट्टियों में बुलाया है। क्यों? क्योंकि कैलाश को पता है कि तैरना स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है। तैरने के बहुत सारे फायदे हैं। क्या क्या फायदे हैं? अच्छी भूख लगती है, खाना हजम होता है और स्वास्थ्य के लिए भी तैरना अच्छा होता है। इसलिए उसने अपने मौसेरे भाई को भी अपने पास छुट्टियों में आने को कहा।
तैरने के समान सैर करना भी स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। वैसे तैरने के समान स्विमिंग करने के साथ साथ सैर करना मतलब वॉकिंग करना, जॉगिंग करना, ये भी हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। जितने भी फिजिकल एक्टिविटीज़ होती है, जितना ज़्यादा हम करेंगे उतना हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। जैसे कि तैरना, स्विमिंग करना, सैर करना, वॉकिंग करना, जॉगिंग करना, रनिंग करना, ये सब हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। योगा करना, ये भी हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है, हमारे हेल्थ के लिए अच्छा होता है। इसीलिए हमें हमेशा ऐसी फिजिकल एक्टिविटीज़ करती रहनी चाहिए। योगा करना हो, सैर करना हो, तैरना हो, जॉगिंग करना हो, वॉकिंग करना हो, ये खेलना हो, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आपको जितना ज़्यादा आप खेलेंगे उतना आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। आपकी उम्र ही ऐसी है कि आप जितना ज़्यादा खेलेंगे आपको उतना ही अच्छा लगेगा और आप फ्रेश फील भी करेंगे और आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। तो ये पाठ से हम ये सीख लेते हैं कि स्वास्थ्य को हमें अच्छा रखना है तो तैरना मतलब स्विमिंग करना, सैर करना, जॉगिंग, वॉकिंग करना, रनिंग करना, योगा करना, खेलना, ये सब ज़रूरी है। तो हमने ये पाठ से सीख ली कि स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए और इसके लिए ये सब करना भी उतना ही ज़रूरी है। उसके साथ ही पढ़ाई भी ज़रूरी है। पढ़ाई के साथ साथ हमें ये सब चीज़ें भी करनी है। सुबह सुबह सैर करने से शुद्ध हवा भी मिलती है। तो हमें अगर जॉगिंग करना है, वॉकिंग करना है, तो हमें ये सब सुबह सुबह करना है। क्यों? क्योंकि सुबह सुबह शुद्ध हवा मिलती है। क्यों सुबह सुबह की हवा शुद्ध होती है? क्योंकि सुबह सुबह हमें फ्रेश एयर मिलती है, ताज़ी हवा मिलती है और वो हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती है। क्योंकि वो टाइम पे ज़्यादा से ज़्यादा गाड़ियाँ रोड पे नहीं होती है, कम से कम गाड़ियाँ होती है और जितनी ज़्यादा गाड़ियाँ होती है उतनी ख़राब धूल आती है और फिर हमारे स्वास्थ्य के लिए वो हानिकारक होती है। लेकिन सुबह सुबह हमारे पेड़ पौधों से हमें अच्छी सी हवा, फ्रेश एयर मिलती है, इसीलिए वो शुद्ध हवा होती है और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी अच्छी होती है। इसलिए हमेशा सैर सुबह सुबह करनी चाहिए और हमें फी, फील भी अच्छा आता है, फ्रेश फील भी होता है।
चलिए तो हमने ये पाठ सीख लिया। पाठ से हमने ये भी सीखा है कि स्वास्थ्य को अच्छा रखना है तो हमें सैर करना है, स्विमिंग करना है, वॉकिंग करना है, रनिंग करना है, खेलना कूदना है। तो अभी हम पाठ से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फिल इन द ब्लैंक्स. तैरने के समान सैर करना भी डैश के लिए अच्छा होता है। तैरने के समान सैर करना भी डैश के लिए अच्छा होता है। तैरने के समान सैर करना भी स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। सुबह सुबह डैश करने से शुद्ध हवा मिलती है। सुबह सुबह डैश करने से शुद्ध हवा मिलती है। क्या करने से? सैर करने से। सुबह सुबह सैर करने से शुद्ध हवा मिलती है। निम्नलिखित शब्दों का अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। Use the following words in your own sentences. अब यहाँ पे है फायदा, तो फायदा से हम वाक्य बनाएंगे। तैरने से बहुत फायदे होते हैं। तैरने से बहुत फायदे होते हैं। फायदा मतलब बेनिफिट्स। तैरने से बहुत फायदे होते हैं। सैर, घूमना, जॉगिंग करना, वॉकिंग करना। सैर करना स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। सैर करना स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। चैन, मुझे चैन से बैठकर किताब पढ़ना अच्छा लगता है। मुझे चैन से बैठकर किताब पढ़ना अच्छा लगता है। चैन से मतलब रिलैक्स होकर बैठकर। अभी हम देखेंगे व्याकरण का भाग। व्याकरण में आज हम देखेंगे काल, टेंस। काल मतलब, काल का अर्थ होता है समय।
जाएँगे, आएँगे, ये क्रिया के रूप होने का समय, काल बताते हैं। मतलब यहाँ पे हमें जाएँगे मतलब कब होगा, कल हुआ, कल होने वाला है, कल होगा, ऐसे जब शब्द आते हैं तो उससे हमें पता चलता है कि वो कौन सा काल है, कौन सा टेंस है। तो उसमें तीन भाग है। एक है वर्तमान काल, मैं आम खाता हूँ, मैं आम खाता हूँ, अभी मैं खा रहा हूँ, तो ये क्रिया जो मेरी है वो चालू है, तो ये है वर्तमान काल, वर्तमान काल प्रेजेंट टेंस। भूतकाल, अभी भूतकाल, भूतकाल मतलब पास्ट टेंस। मैंने आम खाया, मैंने आम खाया, मेरा आम खा के हो गया है, बीता हुआ काल, मतलब मेरा आम खा के हो गया है, ये मेरा है पास्ट टेंस, क्रिया हो चुकी है। भविष्यकाल मतलब फ्यूचर टेंस। मैं आम खाऊँगा, मैं आम खाऊँगा, अब ये खाने वा खाना बाकी है, अभी तक खाया नहीं है, आने वाला काल मतलब ये फ्यूचर टेंस है, अभी तक आम खाया नहीं है, खाने वाला है, मैं आम खाऊँगा, तो ये हो गया फ्यूचर टेंस। तो हमारे तीन प्रकार है टेंस के, एक है वर्तमान काल प्रेजेंट टेंस, भूतकाल पास्ट टेंस और तीसरा है भविष्यकाल फ्यूचर टेंस। तो इस पर हम थोड़े क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित वाक्यों के काल पहचान कर लिखिए। Recognise and write the tense of following sentences. मैं किताब पढ़ता हूँ, मैं किताब पढ़ता हूँ, तो ये कौन सा काल है ये आपको पहचानना है। ये है वर्तमान काल, क्योंकि वो किताब पढ़ रहा है, मैं किताब पढ़ता हूँ, मतलब ये चालू वाली क्रिया है, प्रेजेंट टेंस है, इसलिए ये है वर्तमान काल। मैं केला खाऊंगा, मैं केला खाऊंगा, अभी इसने केला खाया है क्या? नहीं। खा रहा है क्या? नहीं, ये खाने वाला है, तो ये हो गया फ्यूचर टेंस मतलब भविष्यकाल। भविष्यकाल खाने वाला है इसलिए भविष्यकाल, अभी तक खाया नहीं है।
सीता बाजार गई थी। सीता बाजार गई थी। अब सीता बाजार में है क्या? नहीं। सीता बाजार जाने वाली है क्या? नहीं। तो सीता बाजार गई थी मतलब ये क्रिया हो चुकी है। तो ये कौन सा काल हो गया? पास्ट टेंस, बराबर। पास्ट टेंस मतलब भूतकाल। भूतकाल। सीता बाजार गई थी, भूतकाल। मीना गाना गाएगी। मीना गाना गाएगी। अब यहाँ पे मीना ने गाना गाया है क्या? नहीं। गा रही है क्या? नहीं। तो ये गाने वाली है। तो ये कौन सा काल हो गया? फ्यूचर टेंस मतलब भविष्य काल। वो गाना गाने वाली है, इसलिए ये है भविष्य काल, फ्यूचर टेंस। माँ मंदिर जा रही है। माँ मंदिर जा रही है। तो यहाँ पे माँ मंदिर जाके आई है क्या? नहीं। जाने वाली है क्या? नहीं। तो माँ मंदिर जा रही है मतलब ये चालू क्रिया है। तो ये हो गया प्रेजेंट टेंस। प्रेजेंट टेंस मतलब वर्तमान काल। वर्तमान काल, प्रेजेंट टेंस। तो इस तरह हमने काल देखे और हमारा तैराकी एक व्यायाम ये पाठ भी हमने पढ़ लिया। ये पाठ से हमने सीखा कि हमें स्वास्थ्य के लिए कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, हमारा स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए, इसीलिए हमें हमेशा स्वास्थ्य के लिए ख्याल रखना है, सैर करना है, घूमना है, फिरना है, एक जगह पे ज़्यादा बैठना नहीं है। इसी तरह हमने ये पाठ सीख लिया, उसके साथ हमने काल मतलब टेंस भी सीख लिए। तो जितने भी क्वेश्चन आंसर्स ये पाठ में हमने सीखे वो सब आप अपने बुक में लिखेंगे और पाठ को अच्छे से रीड भी करेंगे। धन्यवाद।